में गठबंधन की गांठ खुलने के बाद अब बारी राजस्थान की, जहां akhilesh yadav Congress की पोल खोलने की तैयारी कर रहे हैं। माना यह जा रहा है कि जयंत और कांग्रेस में समझौते की राजनीति को भी akhilesh yadav उछालने वाले हैं, क्योंकि जब मध्य प्रदेश में बात नहीं बनी तो अब राजस्थान के रण में akhilesh yadav Congress के खिलाफ चक्रव्यूह रचने वाले हैं। हमारी खास रिपोर्ट देखिए।
पहले उत्तर प्रदेश में मोलभाव, फिर मध्य प्रदेश में सीट पर तनाव, तो अब राजस्थान के चुनाव में कांग्रेस के खिलाफ अखिलेश नया दांव चलने वाले हैं और उन सीटों पर कांग्रेस को चुनौती दे रहे हैं जहां कांग्रेस के प्रत्याशी जीत का दम भर रहे हैं।
देखिए, कांग्रेस नहीं चाहती कि हम उनके सहयोगी दल बने। ये मौका था कांग्रेस पार्टी के पास, जहां पर छोटे दलों को साथ लेकर के एक गठबंधन का संदेश दिया जाता, लेकिन क्योंकि वो सोचते हैं कि जनता उनके साथ खड़ी है, लेकिन पीडीए उनको जवाब देगा इस बार।
पांच राज्यों में हो रहे चुनाव में 2024 की सियासी चाय उबल रही है और ऐसे में इन चुनावों ने लोकसभा के लिए एक मंच पर आए विपक्षी दलों में भी टकराव पैदा कर दिया है। आलम यह है कि जनसभाओं में इंडी गठबंधन के दल एक दूसरे के खिलाफ जमकर निशाना साध रहे हैं। खासकर कांग्रेस और समाजवादी पार्टी की मध्य प्रदेश में एक दूसरे पर हो रही तीखी बयानबाजी सुर्खियां बटोर रही हैं। akhilesh yadav खुद मध्य प्रदेश में डेरा डाले हुए हैं और वहीं अब राजस्थान में भी कांग्रेस की पोल खोलने के लिए मैदान में उतरने वाले हैं।
राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय akhilesh yadav जी की रैलियों में अप्रत्याशित भीड़ उमड़ रही है। जनता का जो अप्रत्याशित प्यार देखने को मिल रहा है, उससे समाजवादी पार्टी का मनोबल बहुत ऊंचा है। और मध्य प्रदेश में जिस तरह से भीड़ हो रही है, उस तरह से राजस्थान की जनता भी प्रभावित है और वो राजस्थान की जनता भी हमारे माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को बुला रही है और वहां भी इसी तरह की अप्रत्याशित भीड़ देखने को मिलेगी।
दरअसल मध्य प्रदेश में सीटों के बंटवारे पर सपा कांग्रेस में ठन गई थी, लिहाजा दोनों दलों ने एक दूसरे के खिलाफ ही ताल ठोंक दी। एमपी में सपा ने चौहत्तर सीटों पर प्रत्याशी उतार दिए। कांग्रेस के खिलाफ अखिलेश खुद मैदान में डटे हैं। अब राजस्थान में भी एसपी कांग्रेस में टकराव होगा। राजस्थान में एसपी ने पांच सीटों पर प्रत्याशी उतार दिए और दूसरी तरफ राजस्थान में कम सीट मिलने के बाद भी आरएलडी कांग्रेस के साथ समझौते की राजनीति कर रही है और मध्य प्रदेश के विवाद को आपसी लड़ाई बता रही है।
यहां तक कि jayant chaudhary ने कह दिया कि राजनीति में कभी संतुष्ट नहीं हुआ जा सकता।
देखिए, उनकी नाराजगी बिल्कुल जायज है और उनकी कोशिश है, Madhya Pradesh में उनकी पार्टी का अपना एक अस्तित्व है। राजस्थान में जरूर हमने कांग्रेस के साथ समझौता कर लिया है और जहां तक इंडिया की बात है, ये बात तय थी कि राज्यों में शायद उस तरह का तालमेल बनाना संभव नहीं था। आप वेस्ट बंगाल को भी देखेंगे, वहाँ लेफ्ट पार्टीज का भी अपना एक क्लेम है, वो भी इंडिया में है। टीएमसी भी इंडिया में लगातार ममता जी खुद शामिल होती आई हैं और केरला में भी प्रॉब्लम्स हैं। ये दिक्कतें कई राज्यों में आएंगी। सवाल ये भी बनता है कि आप एनडीए से पूछे, एनडीए कहाँ है?
यानी एक तरफ कांग्रेस और आरएलडी साथ साथ चुनाव लड़ रही हैं, तो दूसरी तरफ राजस्थान में अब अखिलेश कांग्रेस की पोल खोलने की तैयारी कर रहे हैं, जिसका असर एक बार फिर से इंडी गठबंधन की एकजुटता पर पड़ने वाला है।
कि Madhya Pradesh की जनसभाओं में जिस तरीके से भीड़ उमड़ रही है, उसको देखते हुए राजस्थान के समाजवादी नेताओं और उनके समर्थकों में उत्साह है। लिहाजा वो akhilesh yadav की रैली की डिमांड कर रहे हैं। इसको लेकर पार्टी में मंथन चल रहा है। जल्द ही akhilesh yadav के राजस्थान कार्यक्रम को लेकर घोषणा की जाएगी। वीडियो जर्नलिस्ट रमेश रत्नाकर के साथ संदीप पांडे, News18 दिल्ली।
और गठबंधन खत्म करने के लिए कांग्रेस को बार बार ललकारने वाले akhilesh yadav को कांग्रेस के वरिष्ठ नेता आचार्य प्रमोद कृष्ण ने करारा जवाब दिया है। News18 के मैनेजिंग एडिटर अमिश देवगन के सवाल पर प्रमोद कृष्णम ने क्या कहा, आपको भी सुनाते हैं।
चलिए, अभिषेक सोम हो सकते हैं, वो वो बड़े नेता नहीं है, बड़े प्रवक्ता नहीं है, एक सामान्य नेता है, ऐसा मान लेते हैं, मतलब प्रवक्ता है, नेता है, लेकिन अखिलेश जी के बराबर नहीं है।
समाजवादी पार्टी का कार्यकर्ता बहुत मजबूत है।
अखिलेश जी ने भी तो बोल दिया, बचता क्या है बचाने को, ढकता क्या है ढकाने को, छुपता क्या है छुपाने को, बताइए। सब लुट रहा है।
आ, देखिए अमीश जी, मैं एक बात
देखिए,
एक सेकंड होल्ड करिए।
अम, अमीश जी एक बात मैं साफ तौर से कहना चाहता हूं और कान खोल के सुन ले सारा हिंदुस्तान कि कोई गलतफहमी में ना रहे। अगर अखिलेश जी ऐसा मानते हैं कि कांग्रेस पार्टी धोखेबाज पार्टी है, अगर अखिलेश जी ऐसा कहते हैं कि कांग्रेस पार्टी गलत पार्टी है, अगर अखिलेश, अखिलेश जी ऐसा कहते हैं कि कांग्रेस और बीजेपी मिली हुई है, तो फिर इंडिया गठबंधन में रहने का अखिलेश जी को कोई अधिकार नहीं है।
कहते नहीं है, कहा है।
अगर कोई कांग्रेस के छत्र के नीचे, कांग्रेस के साये के नीचे, कांग्रेस के समर्थन से देश में बीजेपी को हटाना चाहता है, उसका स्वागत है। लेकिन एक बात मैं अभी, अ, हमारे जो अभिषेक सोम हैं, बहुत ही प्यार करता हूं मैं इनको, इनकी बातें बहुत अच्छी लगती हैं मुझे, बड़े दिलेर व्यक्ति हैं, लेकिन भैया सीमाओं से बाहर मत जाया करो, सीमाओं के अंदर रहना सीखो। भारत में आपकी बहुत उज्जवल राजनीति है। जहां तक अखिलेश, मैं उस बयान का समर्थन नहीं करता, लेकिन मैं अखिलेश जी से ये आग्रह करना चाहता हूं, नहीं नहीं, ये फैसला अखिलेश जी को करना है कि वो गठबंधन रखना चाहते हैं या नहीं रखना चाहते हैं।
जब कमलनाथ जी ने अखिलेश अखिलेश कहा था, कौन सीमा से बाहर गया था? ओके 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 अभिषेक, अभिषेक Som, अभिषेक Som respond.
कांग्रेस की कोई मजबूरी नहीं है गठबंधन में रहना।
एक पूरा।
और इस पर भी।